पिस्टन जो टाइट है उसका सिम्टम किया है बिना लीव यह चाओ लीव कर सकते हैं देखो पिस्टन नीच आटोमाटिकल नहीं जा रहे है तो यह हम इस उबलते हो पानी पर यह पिस्टन है इसको आप डाल देंगे यह हम इसलिए कर रहे हैं कि नूश लीब डाला है और इस इस से दिखाऊं यह देखाऊं स्टीव लार कटिंग करना पड़ता है कि अध्यक्राइब का बहुत स्वागा थे और एक संट के जो वीडियो है लास्ट वीडियो में इसका इंजिन के उपर जो प्रावलेम्स हमने सलोसम किया था और इसका पिस्टन एगें सीज हो गया था तो आज किस वीडियो में हमने बोले था कि इसके अंदर स्लीव डालेगा क्योंकि हमने लास्ट वाला पिस्टन यूज किया था वह वान इम्म का पिस्टन जो की चार्ट स्टेव में होता है 0.25, 0.50, 0.75 और लास्ट में और अभी इसके उपर बोरिंग तो हुआ है और अभ हम एगेन गौर्स का पिस्टन यूज कर रहे है कोई दिक्कद ने इसके मर्पी में आपको तारो 1370 रूपिस का स्टेंडर साइज अभी जो कंपने सारा रहे पिस्टन सेम साइज के पिस्टन स्टेंडर साइज हो गया कि हमने इसके उपर इस ब्लोक को स्लीव डलवाया स्ली चार बार चलेगा अगर मेरा पिस्टन चार बार सीज हो जाता है तो इसमें चार बार बोरिंग कर सकते हैं पॉइंट टूफाइब कर सकते एक बार पॉइंट फिप्टी पॉइंट सेवेंटी पाइप और वान इम्म तो यह लगफ़क नियू हो चुका है और गौस का पिस् पिस्टन ठीक है बिल्कुल brand new piston है बट ये इसका अंदर लूज हो गया rx100 में जो फोर्ष टो पारे चोर देता है आक सांदर में पिश्टन इसका अंदर लूज हो गया है हला कि सब कुछ सही है सब कुछ से यह तो इसकी अदर फिष्टन ट टेकरा कने पिस्टन पिस्टन ट सबसे पहले हम इस ब्लॉट को और यह वला हेड और ब्लॉक को करेंगे आपके सामने उसके बाद इसके अंदर हम करेंगे पोर्टिंग एक ने कॉमेंन किया था ध्यांज थुनिय अगा एक वह ने कॉमेंट का ले गा नहीं क्योंकि वह उसको अंदर सकता है उसको उसको बाड़ प्रक्षिंय कर सकता है तो इसके वह लॉटक लना जाना नियुंद ड्रॉय को इसको भी बड़ा उस में इक पड़ा मैंदा ऊस्व को बहुत है बहुत बहुत बढ़ जाएगा पर सेम चीज हम इसमें कर रहे है थूपोर्टिंग तो आज वीडियो में बहुत ही मजा आने वाला है हम इसमें कर रहे हैं नियू ब्लॉक संदिन इस्टोल नियू पिस्टन विट पोर्टिंग करेंगे और जो 1.25 अपने डाले के लिए बोला आप क्यों आपने बोला क्योंकि उसको पाऊर बहुत बढ़ जाएगा तूपोर्टिंग पोर्टिंग हम इसमें परेंगे इस पिस्टन को कि रहे हैं तक को देखना बहुत हो बढ़ाक हो तो यह बहुत हो अपक्ती लगा है आपके बदीओ अभी होने जा रहा है चल आजके सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें बहुत मोटिवर मिलता है ऐसा मौटिवर करने के लिए शुरू करते हैं सबसे फहले हम इसको क्लिन करेंगे देख रही है कितने गंदिंगें अपको करना है किसी क्लिंग हो विए फोल्य करने दीन रात एक हो जाएगा बढ़ी अच्छे से लिए देगार ब्रांड नियुके और एक इस तरह का ब्रस लगेगा हाड़ वर्स लगवाल पचास से शार र कि अज़िए कि लगवक ब्रेंड नहीं हो चुका है तो इसमें मैंने दो चीज काम कर एक्ष्टा दरीके से पहरा जो बोरिंग हुआ था अभी मैंने बोल के पिस्टन को टाइट करा है जितना आप पिस्टन को टाइट रखेंगे उतना ही आपका फाइरिंग में इजी होगा ज्यादा दें तक विस्टन चलेगा और मैंने बोल गिए क्रोस टाइप कर आप जब भी बोरिंग कराऊ क्रों क्रों करों तो इसमें ज्यादा दें जिल्दी से लूज नहीं होता है इंगरिंग देख रहे हैं तो यह स्लीव कर निषा निखा हुआ दाला है और इस से पर इस दिखाँ हूँ स्टीव गरना पादा है यह बालाvida कrialपshy मोटाए बुला स्लीप यह दखो तो इसके अंदर स्लीप डिला है उसके बाद बोरिंग है इसका अंदर मैं दिखा दो क्या का मिलता है और यह गजन पिन यह रोलर बेरिंग हर टाइम अगर आप पिस्टन यूज कर रो तो रोलर बेरिंग हमेशा नियू लगाना और ब्रेंड पिस्टन बहुत ज्यादा टाइट है तो इतना टाइटव हो चलाएगा नहीं तो यह पिस्टन देख सकतने थेंजर्ड हो और यह वाला पिस्टन इसका अनदर मैंने खराद बालासे बोलके टाइट करेंschool तो उस्ने बिल्कूल कि में अब तोश्डह आने है नहीं हमको इसक कि इस पिस्टन को हमने बिल्कूल ल्यूब करा है और इसके गर्जन पिन है इसके अंदर डाल देना है हलका सा को उसके बाद एक सूलदा रिंग्रिज लेना है और इसके अंदर हमको इस तरीके से फसाद है तो मारा पिस्टन जो है इस तरीके से मूब करेगा अभी इसके उपर हमको ल्यूब करना है और यह जो पोर्ट है पोर्ट आपका कारबड़ा साइल लेगा और इसको अंदर बाहर मतलब मिनिमाम 15 मिनिट खिसना है उससे होगा यह इसका जो सेफ है वह इजी ले ले लेगा और जो डस्ट बैगा रहा है वह नीचे चला जागा कि मैंने इस प्रिस्टन को टाइट करने के लिए अल्लेडी बोला है तो इसको लैपिंग करना पड़ेगा अ कि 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 क क कि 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 इस तरह से आपको मतलब 10 से 15 मिनट करना है और पिश्टन जब कुल चिक न हो जाएगा देख सकता अल्रेडी चिकन हो चुका है और इसका ब्लोग बिल्कुल चिकन हो जाएगा किस्तर गैसे करना पड़ेगा 15 मिनिमम दस से पंद्र मिनिट करना पड़ेगा अब तर्म आब दश से पंदार मेंटेर लैपिंग करने के बाद सीधा रुजल्ट बिलकोल चिकना हो चुका है यह देख सकते ह्यां सबक्राइब कर ना sehen पिस्टन को और अभी मुझे पिस्टन डैमेज नहीं करना है इसलिए हम इतना मेहनत करें इसलिए मैं आपको इतना त्रिक बगरा दिखा रहा हूं कि इसमें पिस्टन आपका बहुत साथा चलेगा और जो प्रॉब्लेम था नहीं आएगा तो मारा पिस्टन सेप में आ चुका अभी पिस्टन को हीट होने से ठंडा गार देंगे बाद में तो पिस्टन अपना जो मतलब जॉइंट बाइं बॉन्डिंग है बो सेप में ले लेगा इसको आपको लगए 15 मिनिट तक उबलते पानी में रखना है सब गर्मा गर्म पिस्टन का कलार देखो चेंज हो चुका अभी पिस्टन बिल्कूल रिडिटी उसाब इसको बिना पोर्टिंग करके ऐसे मतलब जैसे इंजिन बनता है तो आप इसे लगा सकते कोई भी दिक्कत आगे नहीं आएगा इसमें कर रहें पोर्टिंग में देखो क्या दिक्कत है पोर्टिंग में सबसे पहले देखो जो रायमन है जो ये बाला पोर्ट है येडिरट फोर्ट है तो येवालर जा दो होल है सको इसको सेमसे करना पढ़ेगा ये वाला इसके और साथ करने पड़ेगा देखो अभी यह वाला विक्लोड एलायमेन हो चुका है तो यहां पर दोगों सेम सेम हो चुका है बट इसका जो गैप है देखो यह वाला यह सेम सेम नहीं मतलब नीचे वाले सिलेंडर से मैं पिस्टन जो है मैं आच नहीं हो रहा है इसी में आमको करना है आख चोटा वालाप ठीक है इसको हमको मार्किंग करके इसको सेम सेमग्राइड करना पड़ेजा और सेम इस पार्ट में भी इतना इस सब्, कुनक पिस्टन गजुदक अथ近 करना है तो इसको मार्किंग करके इतना भालापाट हमको क्तिंग करना करना है पहले यह वाला कटं करेंगे उसके बाद इसको पोर्ट में भी उसके बाद इसका पोर्ट इसको मोधिकर्स करेंगे फेक्रैंब करना पड़ेगा प्राइब जो अ competent मैं अधर अंदर के तरब देखेंगे बिल्कुल थां से देखिए गास इसमें मतलबak lavender नेया है मझा है कि पिछ़ं को पूरा धख्याना पड़ेगा किया की यह वाला पोट पिछल का जो पोट इसके अंदर सेम वरहा है ले ब достos इतना हिससा वह चोंकर है थो हमको इसको कि करके जो पीच्पन यह अब इतना हिस्ता पॉरा को सेम् से हमारा block में hole है same to same तब जाके same amount पे हमारा जो है इसके अंदर petrol mixer जाएगा हमारा piston power बॉड़ा दीजा उसके बाद यह step one I think putting step two swinging क्या होता है piston को और भी grinding करते हैं उसके बाद जो block वाला piston मतलब यह वाला जो प्लॉक है इसको परदाए था जो ऑला को प्लॉक है जो करेंगे चलो देखते हैं जाला कॉमेंट आया वह देखेंगे उसमें यह वाला पिष्टन को होल को तो पहले स्टेप और बढ़ा करना पड़ेगा कियोंकि हमने इसको भी बढ़ा गया है तो भाई खतरना वाला मोटिव करतना होगा तो सबसे महेंगा पार्थ और का बहुए ब्लोक लगभाग सेवेंट टूएट थाउजन रूपीज और ब्लैक में उननीस हजार का भी मिलते हैं और जब बाइक के लॉंच होगा तो यह वाला बाइक का प्राइस था उनीस हजार रूपे अन तो यह वाला पाट यह इस साइड रखेंगे और इसको लगा देंगे अ मुद्यों पिर्टन टाइट है कितना इसके बाद इसको हम सेम सें करेंगे यह सें सें हो गया अभी यह वाला पार्ट काउं को मार करना है अन्वेसे अभीत तक आब इस वीडियो को देख रहेगा तो सुहमाला ये वाला पाठ हमको कटिंग करना पड़ेगा और इस साइट ये वाला पाठ करना शर शर अः द decision में ऑ़ेगा इसाइटार स करना शर्माठ कहफ़े göre deepest हमको करना पाठ हमको किया है और पाठ फ़ेत्सरू meillä सė पाठ दिनге के यह़ेंगा कि बहुत सारा महनत करने के बाद फानली जो पिश्टिन का साइज है इस तरीके से आया है दोनों तरह लगवक मैंने सेमसम करने कोश्चिस के अभी इसको पिश्टिन के अंदर डाल के दिखेंगे कि हमारा जो पोटिंग है अधा पोटिंग का अधा कम कम्प्रिट हुआएगे और हरवार आपको क्लिन करने हैं अलादर अलुमीनियम को टुकड़ा है वो ब्लॉक में स्क्राच कर सकते हैं तो सबसे पहर हम इसको डालेंगे पहले आपने देखा कि विश्टिन का हालत कैसा था मतलब इतना इस सा कटिंग हमने तो किया है इसको सेमसम कर लेते हैं यह हमने मैं दिखा हूँ आपको देखों बिल्कुल सेमसम हो चुक है हलका सा इसमें मिसगाइड हुआ है तो इसको में हलका सा फाइल से किसना पड़ेगा अभी बिल्कुल सेमसम है और इस साइड में देखें तो इस साइड का तो बिल्कुल सेमसम है अलका सा यह चल जाएगा तो फाइनली इसका जो आधा पोर्टिंग काम है इस सम्कम्प्रीट हो चुक है और इसको इसका अंदर देखो अलमिन्यम को टुक्राद जा चुक है इसको बिल्कृन करना है उसके बाद इसका जो एक काम हो गया और इसके बाद हमको यह वाला पार्ट है नीचे में हलका सा फाद नेरं आऄ डेगो यह वाला पाड आण ठीक यह वाला पाट तो इसको भी हमको सेमसम कारेंगें आपके तो यह वत्म संघ्व भीएंग का पोर्टिंग है मतलब वर्मप्रू टिंग का मामिह होलग mulheres इसको कुछ ने करना है तो यह मतलब जो पोर्टिंग का फर्स्ट वाड़ बहुत सही हो जाएगा गल कि अज़र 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 है कि अज़र की आट बहुत सारा मेहनत के बाद जो पोर्ट का हो ले आपको नोटिसपल लग रहा हुआ कि पहले से बढ़ा हो चुक है मतलब 30 बढ़ा हो चुक है तभी मैसा आएगा अभी मैं आपको मेजर्मेंट करें दिखा दूं कि हमने जो पोटिंग पिस्टन है वो सही से बनाएं कि और भी कामिया रहे गया है बाकि इसके बाद हम इस्ट् अओ कि नहीं फल्फ ही थोल्फ हमने पहले से घर कि रही हो पहले से बड़ेशाव अभी बेरी दो पाद इसका रिंग का गैप हम चेक करेंगे पिस्टन बिल्कुल टाइट है ठीक है पॉन टफटू और इसमें जो है जो जो टॉप वाण जो थोड़ा सा पतल रहते है और टॉप टू रहते है तो पहले टॉप वाण रिंग को इसका अंदर डालना है इस तरी असे और इसका गैपिंग हम चेक कर रहते हैं कि सही से बोरिंग हो आके नहीं वह तो चेक करना पड़े है अल्राइट अभी सो एज यू कैन सी जो ओपिनिंग है वह यहां पर बिल्कुल मिनिमियम सा हलका सा गैपिंग है तो मतलब बिल्कुल परफेक्ट बोरिंग हुआ है और उप इन्ठर और जो गैपिंग है मतलब एक्टम से में दाऊ है इहां पे गैपिंग है वोको ईकल कुल दिखाय Also Everything बिल्कुल एकोरेट है अभी इसका हम बाइक में इन्सेल करांगे बाकि पिंग का सारा काम किसे और कंपर्ट होता है चोएव दाविक difference between port piston and normal piston ये वाल ये पिस्टन है वह है हमें का port system रडिकर दिया है तो यह है पुरा दिफ्रेंट्स बाकी तो सेम हिए सो आज है इस दे कॉंक्लूजिन हमने इसका पॉर्ट सिस्टम रड़ी कर दिया है और इसको आपर बनाइब की है जो पर थी कि अंधुरे संथे सशे नाय ब्लास्ट बस जादा हो ऑग तो वह स्टेज 2 पॉर्टिंग स्टेज 3 भूट में फिद्द होता है कि इसको भी OR बढ़ा करके जादा वेल में जैना पड़ता है तो बो करवडर पूर्टी है उसके बाद हाई-स्पीड कर रेसिंग आता है मतलब रेसिंग कर राता है उसके बाद रेसिंग सीड़े आता राक्षानेट के लिए तो परफॉमेंस में अगर आप देखो आएकसानेट को बहुत म स्थोड़क्त में चैनल को बहुता बनार लग रहा है मंठीजानेट और इसको पलना बहुत खरचा देंगए मैं ऐसको को फिटिंग करेंगे और नेक्स्ट बीड़ा में इसको स्टार्ट करके जो टो ट्यूनिंग वेगार है बोद देखेंगे क्योंकि यह वाला पाड आइधिंग लंबा वच्छों आपको सम्झागे चक्कर में और बाकी यह पोर्ड बगारा यह अपका पिस्टन बगारा बाकी इसका प्राइज में बिताया दूं तेरा सो सत्तर रूपेस का इमरेपी है पिस्टन का स्लीम मारने का लग खर्चा है बोरिंग का लग खर्चा है बाकी यह है पार्ड बाए बाए जय हिंद बने वातरम भारतमान तकी जै कर दो कि एक रखचित कर दो कि को पर अजय है बगारा बातरम वातरम थोरह है यूँ उक एक तो स Le ONE चिए के लिए कि आ